100% लोग कैल्शियम को खरीदने में करते हैं गलतियां। अब आपको पता है कि कैल्शियम आपके डॉग की बॉडी के लिए बहुत ज्यादा जरूरी होता है, लेकिन जब आप मार्केट में जाते हो तो आप वहां पे जाके कंफ्यूज हो जाते हो कि मैं अपने डॉग के लिए कौन सा ऐसा बेस्ट कैल्शियम लूं जो कि हमारे डॉग की बॉडी के अंदर जाके एब्जॉर्ब हो। अब क्या होता है कि हम थोड़े से पैसे बचाने के चक्कर में कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स ले लेते हैं जिनका कोई रिजल्ट ही नहीं है, जिनका कोई फायदा ही नहीं हो रहा। तो भाई जिस प्रोडक्ट का, जिस सप्लीमेंट का आपके डॉग की बॉडी के अंदर कोई बेनिफिट ही नहीं हो रहा, देन उस प्रोडक्ट को परचेस करने का फायदा क्या है? कोई भी फायदा नहीं है, टोटली आप अपनी मनी को वेस्ट कर रहे हो। तो हमें ऐसा पता होना चाहिए कि वो बेस्ट प्रोडक्ट्स हमारे डॉग के लिए कौन से हैं। तो उन्हीं के लिए इंफॉर्मेशन देने के लिए हमारा चैनल the pet vision आपके सामने अवेलेबल है। तो अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हो तो अभी के अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो, because the pet vision dogs और cats के ऊपर मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के ऊपर वीडियोस आपके सामने लाता रहता है। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि बेस्ट कैल्शियम आपके डॉग के लिए कौन सा रहेगा। सिर्फ एक प्रोडक्ट बताऊंगा, कोई भी बिल्कुल ज्यादा कंफ्यूज नहीं करूंगा आपको। अगर आपके नियर बाय में मिल जाता है तो दी बेस्ट है, नहीं भी मिलता तो डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, वहां से आप मंगवा लेना। और स्पेशली एक बात बता दूं कि जो भी प्रोडक्ट आज मैं आपको बताने वाला हूं, मैंने उस कंपनी से किसी भी तरह से कोई भी पैसा नहीं लिया है, मैं बिल्कुल भी एडवर्टाइजमेंट नहीं कर रहा हूं। मैं किसी किस वजह से बता रहा हूं, मैं इस वजह से बता रहा हूं कि इस प्रोडक्ट का बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिल रहा है। जो हमारे कस्टमर्स हैं, जो हमारे ओनर्स हैं, पेट लवर्स हैं, जो भी pets को पालते हैं, वो हमें बताते हैं कि सर हाँ इस प्रोडक्ट का रिजल्ट अच्छा है और आपके चैनल से ही हमने इस प्रोडक्ट को देखा है, बिकॉज इस प्रोडक्ट के ऊपर मैं पहले भी वीडियो बना चुका हूं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक पॉइंट ध्यान दीजिए कि हमें हमारे डॉग की बॉडी के अंदर कैल्शियम और फास्फोरस देना जरूरी क्यों है। देखो गाइज, हमारी जो डॉग की जो बॉडी का जो स्ट्रक्चर जो होता है वो मेंटेनेंस किससे होता है? बेसिकली स्केलेटन से। अब स्केलेटन क्या होता है? हमारा हड्डियों का ढांचा, बेसिकली ह्यूमंस के अंदर लगा लो या हमारे एनिमल्स के अंदर लगा लो। अब जो स्केलेटन जो होता है बेसिकली सभी का सभी किससे बना होगा? बोन से बना होगा। अब बोन के अंदर बोन की फॉर्मेशन के लिए एक स्टडी की जाती है जिसको हम बोलते हैं ऑस्टियोलॉजी, जिसमें हम बोन से रिगार्डिंग स्टडी करते हैं। तो उसके अंदर क्लैरिफाई किया गया है कि बोन के अंदर कैल्शियम और फास्फोरस का जो रेशियो है वो मेंटेन होना चाहिए। बेसिकली अगर मैं आपको नॉर्मल अप्रोक्स रेशियो बताऊं तो टू रेशियो वन समथिंग आपको कैल्शियम के और फास्फोरस का रेशियो देखने को मिलता है बोन्स के अंदर, भले ही वो शॉर्ट बोन हो या लॉन्ग बोन ही क्यों ना हो। अब आपको देना क्यों चाहिए ये बड़े ध्यान से आपको सुनना है। आप अगर आप चाहते हो कि आपके डॉग की ग्रोथ अच्छी हो, एक हैवी आपको एक डॉग लगे, बोन काफी ज्यादा स्ट्रांग हो जाए, देन आपको कैल्शियम जरूर देना पड़ेगा। सेकंड नंबर पे अगर आपके पास एक पपी है, एक छोटा एक बच्चा है, तो छोटे बच्चों के अंदर आपको एक प्रॉब्लम देखने को मिलती है जिसको हम बोलते हैं लेग बेंडिंग, या जिसे हम हमारी वेटनरी लैंग्वेज में बोलते हैं रिकेट्स। अब इसमें क्या होता है, कैल्शियम और फास्फोरस की डेफिशिएंसी हो जाती है और आपके जो डॉग की जो लेग्स है, भले ही वो फोर लिम्ब हो या हाइंड लिम्ब भी क्यों ना हो, वो बैंड कर जाती है, या जिसको हम बोलते हैं लेग बेंडिंग। तो उसके बचाने के लिए भी आपको कैल्शियम देना पड़ेगा। और थर्ड नंबर पे एक प्रॉब्लम आती है ऑस्टियोमेलेशिया। अब ये जो ऑस्टियोमेलेशिया क्यों इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं बता रहा हूं, ये ओल्ड एज की बीमारी है।
अगर आपका डॉग काफी ज्यादा एज हो चुका है या वो तीन या चार साल का भी हो गया है तो उनके अंदर भी आपको ऑस्टियोमेलेशिया लाइक सिम्टम्स देखने को मिल सकते हैं। तो उससे बचाने के लिए भी हमको कैल्शियम हमारे डॉग की बॉडी के अंदर देना बहुत ज्यादा ही जरूरी है। फोर्थ प्रॉब्लम आती है अर्थराइटिस। अब अर्थराइटिस का मतलब क्या होता है आपको भी पता होगा, जॉइंट्स के अंदर इन्फ्लामेशन हो जाना। बेसिकली ये भी ओल्ड एज डॉग के अंदर देखने को मिलता है, लेकिन कुछ केसेस के अंदर ये जो हमारे जो यंग जो पपीज हैं, यंग जो dogs होते हैं ना, उनके अंदर भी देखने को मिल सकता है। तो आप चाहते हो कि हमारा डॉग इन प्रॉब्लम से बचे रहे तो ये वीडियो आपके लिए बहुत अच्छी है। तो अभी मैं एक बार आपको प्रोडक्ट दिखा लेता हूं। तो गाइज वो प्रोडक्ट कौन सा है, जैसा कि आपको स्क्रीन के ऊपर भी नजर आ रहा होगा और मेरे हाथ में भी है, इसका नाम है कैल्सी मस्ट पेट करके। ये बेसिकली एक सिरप आता है, एक सिरप की फॉर्म है, टैबलेट बिल्कुल भी नहीं है। और कंपनी बता दूं, ये मैनकाइंड की कंपनी है। आपको पता है ना, मैनकाइंड बहुत बड़ी एक कंपनी है जिसके बहुत अच्छे रिजल्ट हैं, ह्यूमंस के लिए भी बहुत ज्यादा मेडिसिन अवेलेबल हैं। अब बेसिकली हमको तो बात करनी है कि हमें हमारे डॉग की बॉडी के अंदर बेस्ट इंग्रेडिएंट्स ऐड करने हैं, तभी तो हमारा डॉग ग्रो करेगा। तो इसके अंदर आपको विटामिन ए मिलेगा, विटामिन डी थ्री भी है और बेसिकली कैल्शियम है। कैल्शियम पता है कितना है? 1628, बेसिकली 1628 एमजी है। फास्फोरस है 838.5 मिलीग्राम और विटामिन बी ट्वेल्व यानी साइनोकोबालामिन हम इसको बोलते हैं, 100 एमसीजी आपको देखने को मिलता है। अब इसके ऊपर ऑलरेडी मेंशन है बेनिफिट्स में स्टंटेड ग्रोथ, अगर आपके डॉग की ग्रोथ नहीं हो रही है देन आप उसमें दे सकते हो। एनीमिया हो गया है यानी खून की कमी हो गया तब भी आप दे सकते हो, क्योंकि अब, अब देखो एनीमिया का मतलब क्या है, अब यहां से तो बिल्कुल एक आपको रिलेशन नहीं लग रहा। देखो मैं आपको बता देता हूं, बोन्स की कैविटी के अंदर बीच में एक सेंटर लाइक एक पोजीशन होती है जहां पे आपको बोन मैरो की फॉर्मेशन देखने को मिलेगी। और अगर आपके डॉग का बोन मैरो स्ट्रांग होगा देन आपके डॉग की बॉडी के अंदर ब्लड फॉर्मेशन ज्यादा होगी, आरबीसी ज्यादा बनेगी। अगर आरबीसी ज्यादा बन रही है तो आपका डॉग कभी भी एनीमिक नहीं होगा। ओके, इसलिए मैंने ये प्रोडक्ट के बारे में और इन्होंने ऑलरेडी मेंशन किया है। अगर आपका डॉग इमेशिएट हो चुका है, कमजोर हो गया है, डेबिलिटी यानी उसको चलने फिरने में प्रॉब्लम आ रही है, इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम आ रही है, नाइट ब्लाइंडनेस हो रही है, प्रेगनेंसी में, प्रेगनेंसी में प्रॉब्लम आ रही है या वेट रिड्यूस हो गया है, देन उसके अंदर भी कैल्शियम बहुत अच्छा रिजल्ट प्रूफ करता है। बेनिफिट्स आपको पता चल गए। अब हम बात करते हैं एक्यूरेट Dose Rate क्या है। अब देखो कई बार ना हम Dose Rate में ना कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन इस प्रोडक्ट के ऊपर ऑलरेडी मेंशन है कि कौन सी Dose Rate, मैं इसी में देख के आपको बताने वाला हूं, ठीक है। तो अगर मैं आपको Dose Rate के बारे में बताऊं, अगर चार केजी बॉडी वेट है तो वन बाई टू यानी हाफ टी स्पून आप दिन में दो बार दे सकते हो, ठीक है। अगर पांच से पंद्रह केजी है तो वन टीस्पून दे सकते हो दिन में दो बार, खाना खाने के बाद भी दे सकते हो, पहले भी दे सकते हो, अगर खाना नहीं भी खाया है देन भी दे सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं रहने वाली। अगर 16 से 25 केजी बॉडी वेट हो जाता है तो 1.5 यानी एक चम्मच के साथ आधा चम्मच आपको टीस्पून जो बेसिकली हमारा होता है वो दिन में दो बार दे सकते हो। 26 से 50 वाले को आप दो चम्मच दे सकते हो सुबह भी और शाम को भी, दिन में दो बार। अगर इक्यावन केजी से ज्यादा हो जाता है तो थ्री टीस्पून आप दे सकते हो दिन में दो बार। तो इसकी Dose Rate पता चल गई, बेस्ट प्रोडक्ट भी पता चल गया, डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने प्रोवाइड कर दिया है, अभी जाओ और अपने डॉग के लिए मंगवा लीजिए। अब ये प्रोडक्ट बताने का मेरा मेन पर्पस यही है कि आप बिल्कुल भी बिल्कुल भी ऐसे भटको मत अपने पाथ से कि मुझे ये प्रोडक्ट लेना है या वो वाला लेना है, कि कंफ्यूजन आपको मिटा लेनी है, ठीक है। तो अगर आपके नियर बाय में ये कैल्शियम मिल जाता है तो दी बेस्ट है, अगर नहीं भी मिलता तो मैं एक अल्टरनेटिवली बता देता हूं। ये मैंने जितने भी इंग्रेडिएंट्स आपको बताया ना, इसको लिख लेना। अगर सेम इंग्रेडिएंट्स आपको किसी दूसरे प्रोडक्ट के में, प्रोडक्ट के अंदर मिल रहे हैं देन आप वो परचेज कर सकते हो। तो मैं आशा करूंगा आज की जो हमने इंफॉर्मेशन आपके सामने पेश की है वो आप तक डिलीवर होगी होगी अच्छे से और आपको समझ में भी आ गया होगा। अगर आपको इस वीडियो का एक भी पार्ट अच्छा लगा है तो प्लीज हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।